Hello friends, welcome to daily market analysis podcast. इस वीडियो में हम देखेंगे कल के लिए दो Intraday स्टॉक पिक। तो कल के लिए दो पिक रहेंगे मेरे, HINDPETRO और TATAPOWER। तो शुरू करते हैं TATAPOWER से। तो आप देख सकते हो कि आज TATAPOWER लगभग वन परसेंट नीचे बंद हुआ है नाइन्टी पॉइंट थर्टी के लेवल पे। तो यहाँ जो है तो मुझे लगता है कि इसमें अच्छा खासा करेक्शन आएगा। तो इसको आपको सेल ऑन राइज व्यू रखना है। तो आपको 91, 92 के अराउंड इसको बेचना है। आपका स्टॉप लॉस रहेगा 93 के ऊपर और मुझे लगता है कि नीचे जो है तो ये 86 का लेवल Intraday में दिखा सकता है। <clears throat> तो यहाँ आपका स्टॉप लॉस रहेगा एक डेढ़ रुपये का और नीचे जो टारगेट बनते हैं वो लगभग चार से पाँच रुपये के टारगेट बनते हैं TATAPOWER में। तो TATAPOWER को आपको कल सेल करके चलना है। ऑप्शन में आप 90 का पुट भी ले सक-, सकते हो, मगर वहाँ जो है तो रिस्क ज़्यादा रहेगी, ये ध्यान में रखिए। तो ये रहा मेरा पहला pick, TATAPOWER sell around 91 92, stop loss above 93 और नीचे जो टारगेट रहेगा वो 86 का रहेगा। अभी दूसरा जो पिक है मेरा वो है HINDPETRO। तो HINDPETRO आज लगभग तीन रुपये नीचे बंद हुआ है 241 के लेवल पे। तो यहाँ जो है तो आपको यहाँ भी सेल ऑन राइज भी रखना है। आपको HINDPETRO को सेल करना है 243, 244 के लेवल के अराउंड। आपका स्टॉप लॉस रहेगा 247 के ऊपर और नीचे जो टारगेट बनता है इसका वो बनता है टू ट्वेंटी एट रुपीज़ का। तो यहाँ जो है तो आपको HINDPETRO सेल करना है 243, 244 के लेवल पे। स्टॉप लॉस रहेगा 247 के ऊपर और नीचे जो टारगेट बनता है वो 228 का। तो यहाँ रिस्क जो है तो लगभग चार से पाँच रुपये की रिस्क है, मगर जो रिवॉर्ड है वो फिफ्टीन रुपीज़ प्लस का रहेगा। तो यहाँ आपको अच्छा खासा रिवॉर्ड है, one is to three four का रिवॉर्ड है। तो ये दोनों पिक रहेंगे मेरे। आप ऑप्शन में भी ट्रेड कर सकते हो, तो आपको 240 का पुट ऑप्शन लेकर चलना है। स्टॉप लॉस और टारगेट सेम रहेंगे स्पॉट पे, तो उस हिसाब से आपको ऑप्शन में से एग्जिट करनी होगी। तो आई होप सो कि ये दोनों पिक आपको कल जो है तो अच्छा खासा मुनाफा कमा कर दें। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, ऐसे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ जाकर ज्वाइन कीजिए। And thank you for watching this video.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.